हेलो दोस्तों, पुलिस भर्ती वाले जो परीक्षा देने जा रहे हैं वो बच्चे अभी बड़ा कंफ्यूजन में होंगे कि तुक्का लगाएँ क्वेश्चंस के आंसर में या नहीं। तो देखिए, तुक्का अगर आप लगाएँ तो बहुत संभल के लगाएँ। यहाँ पर मैं आपको सारी जानकारी दूंगी। Welcome है आप सभी का Srishti Study Point में। और अगर आपको video ये अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो परीक्षा में दो चार क्वेश्चन को लेकर या दस बीस क्वेश्चन जो भी हैं उनको लेकर कन्फ्यूज़न में होंगे कि अगर नहीं आए तो कैसे तुक्का लगाएंगे, या दो ऑप्शन में अगर हम फंस गए तो हम कैसे तुक्का लगाएंगे। तो सारी यहाँ पर मैं आपको जानकारी दूंगी, video में बने रहिएगा। video अच्छी लगे तो फिर से कह रही हूँ लाइक कीजिएगा। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, नेगेटिव मार्किंग है आपकी पॉइंट फाइव ज़ीरो की, याद रखिएगा वन पॉइंट टू की, यानी कि दो गलत उत्तर होने पर आपका एक सही उत्तर काट लिया जाएगा। इसको दिमाग में रखिएगा। तो पूरा खेल है यहाँ पर दिमाग का कि आप कितने अच्छे माइंड से पेपर दे रहे हैं, कितना दिमाग लगा रहे हैं और आप अपने तुक्का लगाने में कितने माइंड का प्रयोग कर रहे हैं, ये सब यहाँ पर होगा। तो पूरा खेल है यहाँ पर दिमाग का। इसके साथ साथ आप ये भी दिमाग में रखिएगा, ये भी होना चाहिए कि पेपर देते समय आप राइट वे पर चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं। क्वेश्चन आपके जो हैं आप कितनी देर में पढ़ पा रहे हैं, आपकी टाइमिंग क्या है क्वेश्चंस को हल करने की, ये सारी चीज़ें होना ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप राइट वे पे चलेंगे, बिल्कुल सीधे रास्ते से बिल्कुल अच्छे से पेपर देते हुए उसके आंसर देते हुए चलेंगे, तो आपका डेफिनेटली पेपर सही होगा। ठीक है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, बहुत सारे कन्फ्यूज़न चलेंगे जब पेपर आप देंगे। ये क्वेश्चन मैं पहले करूं, ये क्वेश्चन बाद में करूं, ये वाला पोर्शन पहले करूं, इसके इतने चार ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही है, ये सारी बातें आपके दिमाग में चलेंगी। तो ये भी दिमाग में रखना है। इसके साथ साथ कितनी पॉसिबिलिटी है कि मैं पेपर पास कर जाऊंगा, या इस क्वेश्चन के ये वाला मैं आंसर दे रहा हूं तो पॉसिबल होगा, सही है या नहीं है, ये सब चीज़ें आपके दिमाग में निश्चित रूप से चलने वाली हैं। तो यहाँ पर सबसे सही बात है कि तुक्का आप लगाएं या ना लगाएं, यस और नो और नो के कन्फ्यूज़न में आप रहेंगे, क्योंकि माइनस मार्किंग की वजह से बच्चा परेशान है और टाइम बहुत कम है। दो घंटे में डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, तो इसलिए भी बच्चे को लेकर बहुत कन्फ्यूज़न, इस चीज़ को लेकर बच्चे बहुत होंगे। टाइम और माइनस मार्किंग दोनों ही, ठीक है। तो इसलिए आप तुक्के को लेकर यस और नो में है तो डेफिनेटली तुक्का लगाइएगा, कुछ क्वेश्चन में लगाइएगा जो आपको निश्चित रूप से आने की कंडीशन में है, आंसर, लेकिन आपको आ नहीं पा रहे हैं। चार ऑप्शन होंगे, उनमें से कौन सा सटीक आंसर मैं ढूंढ पाऊँ, ये भी दिमाग में आपके चल रहा होगा, है ना। तो इस तरह की सारी बातें यहाँ पर हम क्लियर करेंगे कि आप तुक्का कैसे लगाइए और ट्राई करिए, ज़रूर ट्राई करिए अपने सारे क्वेश्चंस को पढ़ने की, एक से 150 तक क्वेश्चन को पढ़िएगा और आंसर सही देने की, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहली जो बात है इम्पोर्टेंट, वो हर बच्चे के दिमाग में होनी चाहिए कि जिन प्रश्नों के उत्तर आपको बिल्कुल सही पता है उनको पहले हल कर लें। क्वेश्चन एक से स्टार्ट करें और 150 तक जाएं और 150 तक जाने पे आपको जो जो क्वेश्चन बिल्कुल सही हैं उनके आंसर्स को हल कर लें। हल करने के बाद गोले काले करते चलें अपनी ओ एम आर शीट पर। इसको भी याद रखिएगा, ऐसा नहीं है बहुत से बच्चे क्या करते हैं कि जो आंसर सही होते हैं उन पर टिक तो लगा लेते हैं अपनी क्वेश्चन बुकलेट पर, लेकिन जब गोले ब्लैक करने का टाइम आता है तो उनके पास टाइम नहीं बचता और टाइम वैसे भी कम है। जब टाइम नहीं बचता तो उनके सही क्वेश्चन के आंसर भी सही नहीं हो पाते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं बाद में गोले काले कर लेंगे। तो नहीं, अगर आपको बिल्कुल सही उत्तर पता है तो गोला संग में काले करते चलिए। मान लीजिए आपको फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन का पता है तो फोर्टी नाइन्थ नंबर के क्वेश्चन पे जो भी गोले दे रखे हैं उनको काला करते चलिए। तो इस तरह से आपको जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं उनको कर लीजिए काला, जिससे कि आपको ये पता चले कि आपको इतने सही आ रहे हैं। और फिर आपको जो क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, उनको अलग मार्क करिए, ठीक है, याद रखिएगा। बिल्कुल भी नहीं आ रहा है उनकी मार्किंग के लिए अलग साइन बना लीजिए कि स्टार बना लिया, ये मुझे बिल्कुल नहीं आएगा, इसको मैं दोबारा नहीं छूँगा। ये क्वेश्चन मुझे आ सकता है तो उसके लिए डबल स्टार बना दीजिए, इसको मैं दोबारा पढ़ूँगा या पढ़ूँगी। जो क्वेश्चन आपको ऑप्शन में वो हो रहा है तो उसको भी कोई और स्टार मान लीजिए, तीन स्टार बना लीजिए। तो इस तरह से जब आप दोबारा बुकलेट पढ़े पलटेंगे तो आपको पता रहेगा कि ये क्वेश्चन मुझे रीड करना है, ये मुझे आ सकता है, ये नहीं आ सकता। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिए। अब तुक्का लगाने के सबसे सटीक तरीके मैं आपको बता रही हूँ कि आप अगर थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि परीक्षा में मेरे 10 से 12 क्वेश्चन या 15 से 20 क्वेश्चन और सही हो जाएं या मैं सही कर सकता हूं, तो आप यहाँ पर तुक्का ज़रूर लगाइए। और कैसे लगाइए, एक तो सबसे पहला मेथड ये है कि एलिमिनेशन मेथड। आपके पास चार ऑप्शन दे रखे होंगे, चार ऑप्शन में जो आपको आंसर लग रहा है कि नहीं होगा इसका, उसको कट करते चलिए और फिर आप जो है एक या दो दो ऑप्शन में फंस जाएंगे, दो ऑप्शन फंस जाएंगे, उसमें आप देखिए कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, उस पर आप टिक लगा दीजिए, ठीक है। यानी कि गलत क्वेश्चन आंसर को आप अलग हटाते चलिए, हटाते चलिए, आपको सही आंसर डेफिनेटली मिलेगा, वो होता है एलिमिनेशन मेथड।
इसके बाद कभी-कभी बहुत से क्वेश्चन में दिया रखा होता है, तीन ऑप्शन दे रखे होते हैं, एक दो तीन, चौथे में लिखा होता है उपरोक्त सभी। तो कोशिश मतलब जब कोई आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा उसकी बात है कि ऐसा नहीं कि आपको जो आ भी रहा है तो भी आप उपरोक्त सभी पर लगा रहे हैं, तो आप उपरोक्त सभी पर टिक लगा सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि तीन ऑप्शन में आपको उपरोक्त सभी को लेकर जो है वो आंसर होता है। एक आपका अगर कोई क्वेश्चन ऐसा है, चाहे वो करंट अफेयर का है, चाहे आपका जीके के रिलेटेड किसी का भी है, और समाज के फ़ायदे को लेकर है, जैसे सरकार की बहुत सी स्कीम आती हैं, तो अगर वो समाज के फ़ायदे को लेकर उसका आंसर दिख रहा है तो डेफिनेटली उसका वही आंसर होगा, याद रखिएगा। और जो करंट की सरकार है वो अपनी स्कीम लेके आएगी और उन्हीं की बातें होंगी, तो इसलिए इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद कभी-कभी क्वेश्चन क्या होता है कि आपके तीन ऑप्शन दिए होते हैं, चौथे में लिखा होता है इनमें से कोई नहीं, चौथा लिखा होता है, तो ये ऑप्शन आपका ठीक हो सकता है। ये तुक्के की बात कह रही हूँ मैं, आपको सही आंसर पता है तो नहीं। इसके कभी-कभी ऐसा होता है दोस्तों कि जैसे ये फिर से बता देती हूँ मैं, दोनों ऑप्शन दे रखे होते हैं, जैसे आपका पहला दिया है, दूसरा दिया है, फिर लिखा है इनमें से दोनों, तो इनमें से दोनों वाला आपका तीसरा ऑप्शन जो होगा वो ठीक होगा, ठीक है, दोनों, ये दोनों इस तरह से। तो कभी-कभी इस तरह के ऑप्शन में आपका आंसर ठीक होगा। फिर ये चार, ये पांच तरीके हैं केवल पुलिस भर्ती को लेकर बता रही हूँ, और तो बहुत सारे मेथड हैं जिसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। उन एग्ज़ाम्स के लिए तो बहुत सारे ऑप्शन होते हैं कि आप तुक्का लगाएं, तुक्के के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन पुलिस भर्ती में जो है उसमें नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा है, इसलिए ज़्यादा तुक्के के चक्कर में मत रहिएगा। कोशिश कीजिएगा कि सही से सही जो क्वेश्चन सही आ रहे हैं उनको कीजिए, क्योंकि ज़्यादा तुक्के के चक्कर में रहेंगे तो अगर आंसर आपके गलत हो गए तो आप निश्चित रूप से जो है परेशान होंगे, क्योंकि आपके जो नंबर हैं वो सही क्वेश्चन भी कट जाएंगे उसमें। तो इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि जो यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ बस इन्हीं में दिमाग लगाइएगा। और दूसरा फिर से वही बात कि सभी क्वेश्चन अवश्य पढ़िएगा, एक से लेकर 150 तक क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन पढ़िएगा। बहुत से बच्चे क्या करते हैं कि कुछ क्वेश्चन तो पढ़ लिए, कुछ दस बीस, बीस पच्चीस क्वेश्चन ऐसे रह गए, दस बीस या बीस पच्चीस जो उनकी आंखों के सामने से गुजरे ही नहीं, उनने रीड ही नहीं किए। अब टाइम अप होने वाला, आप क्या करेंगे, वो अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो वाली कहानी, या ए लगा जाएंगे सबके, या बी बी लगा आएंगे सबके, या सी सी लगा देंगे, या देख के ऐसी तीरम तुक्का लगा देंगे, तो वो तो डेफिनेटली गलत होंगे। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि सारे क्वेश्चन अवश्य पढ़िए, इतना अपनी प्रैक्टिस कर लीजिए, अभी टाइम है। और जितने भी डाउटेड क्वेश्चन हैं, ये कोई कोई क्वेश्चन ऐसा होता है जो आप पहली बार जब पढ़ेंगे तो आपको लगेगा इसका आंसर मैं कर सकता हूँ लेकिन आ नहीं पा रहा, तो उसको दोबारा पढ़िए। अगर आपको दोबारा पढ़ने में भी ढंग से समझ में आया तो उसको तीसरी बार पढ़िए। जब आप उसको रिपीटेड पढ़ेंगे और आपने अगर उसको कहीं पढ़ रखा है, कभी इसने इसने उसने आपने पढ़ा है, तो आपके माइंड में ज़रूर क्लिक करेगा और आपको आंसर मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। बस इतना है कि अपनी टाइमिंग को आप कैसे सेट कर पा रहे हैं, सबसे बड़ा रोल यहाँ पर होगा कि 120 मिनट में आपको 150 क्वेश्चन करने हैं इस टाइमिंग को। तो इस टाइमिंग को आप सेट करने का तरीका क्या है पता है? हिंदी में कम टाइम लगाइए, हिंदी को मिनिमम टाइम दीजिए, उससे थोड़ा ज़्यादा टाइम आप जीके को दे दीजिए, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम। फिर उसके बाद तीसरा टाइम आप रीजनिंग को दीजिए, फिर आप मैथ्स को दीजिए। तो अगर आप चारों इस सीक्वेंस में पेपर सॉल्व करेंगे टाइम देने के शेड्यूल में, तो डेफिनेटली आप अपना पूरा पेपर अच्छे से हल कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको पूरा बता दिया कि किस तरह से अगर आपको तुक्का लगाना है तो कितना लगाना है और किस किस क्वेश्चन पे लगाना है। देखिए, मैं ज़्यादा तुक्का लगाने की पुलिस भर्ती को लेकर सपोर्ट में नहीं हूँ। कोशिश कीजिए अच्छे से पेपर दीजिए और आपकी परीक्षा अच्छी हो, इसकी पूरी शुभकामनाएं हैं आपको। और आप अच्छे से पेपर दे कर आएँ, आपका डेफिनेटली सिलेक्शन हो, आप पुलिस की जॉब पा सकें, इसी उम्मीद के साथ मिलूंगी अगली video में। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों। अगर video अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।